दोस्तों, इस मैच में ना इंग्लैंड अंडर 19 अपने बेंच से कुछ बेहतरीन प्लेयर्स को मौका दे सकते हैं और इस Video में हम बात करेंगे उन्हीं सारे क्रूशियल प्लेयर्स के बारे में जो बेंच से आके आपको आज ग्रैंड लीग जिताने में मदद कर सकते हैं। इसी के साथ साथ इस पर्टिकुलर Video में हम बात करेंगे पिच एनालिसिस के बारे में कि पेसर्स को ज़्यादा मदद मिलता है या स्पिनर्स को, बैटर्स को ज़्यादा लेने हैं या फिर बॉलर्स एंड ऑलराउंडर्स पे ज़्यादा फोकस करने हैं। यहाँ पे टॉप फाइव ग्रैंड लीग के ट्रम्प पिक्स कौन से होने वाले हैं जिनका सिलेक्शन अंडर 20%, अंडर 30% आपको दिख जाएगा। रीसेंट ग्राउंड स्टैट्स, मतलब इस वेन्यू पे रिसेंटली कौन से कौन से मैचेस खेले गए हैं एंड वहाँ पे कैसा क्या रहा है वो सब कुछ हम देखने वाले हैं। इंग्लैंड अंडर 19 का स्क्वाड एनालिसिस देखेंगे, स्क्वाड से कौन से कौन से नए प्लेयर्स इस मैच में खेल सकते हैं वो भी हम देखेंगे। दोस्तों यूएई अंडर 19 के बारे में आपको कितना पता है, हर एक प्लेयर के बारे में बात करेंगे जितने भी प्लेयर इनके स्क्वाड में हैं। प्रैक्टिस मैचेस जो दोनों ही टीम खेले हैं हम बात करेंगे हर एक प्रैक्टिस मैच के बारे में। प्लेइंग 11 देखेंगे दोनों टीम का। अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे YouTube Channel पे विजिट कर रहे हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा, काइंडली हमारे YouTube Channel को SUBSCRIBE करके इस छोटे से फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। इसके बगल वाले बेल बटन को प्रेस करके ऑल पे करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों यहाँ पे जो एरो वाला बटन आपको दिख रहा है ना, वहाँ पे जाएंगे, डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको हमारे Telegram एंड इंस्टाग्राम चैनल का डायरेक्ट लिंक देखने को मिलेगा। कोशिश कीजिएगा इन लिंक्स पे क्लिक करके ही आप हमारे साथ हमारे Telegram एंड इंस्टाग्राम पे जुड़ जाएँ, क्योंकि इस मैच का प्लेइंग 11, बैटिंग ऑर्डर एंड जो फाइनल टीम होता है इन्हीं चैनल्स पे आएंगे। दोस्तों बात करेंगे वेन्यू के बारे में तो वार्नर पार्क बेसेटरे सेंट किट्स में ये मैच खेला जाएगा, जहां पे 19 वनडे इंटरनेशनल मैचेस खेले गए हैं। 13 बार बैटिंग फर्स्ट करने वाले टीम तो 6 बार बैटिंग सेकंड करने वाले टीम जीते हैं। एवरेज स्कोर बैटिंग फर्स्ट यहाँ पे काफ़ी अच्छा होता है 286 का। स्कोरिंग पैटर्न देखेंगे तो बिलो 200 सिर्फ 3 बार बने हैं, 200 एंड 250 के बीच में 4 बार, 250 एंड 299 के बीच में भी 4 बार एंड एबव 300 8 बार गए हैं। ये टूर्नामेंट शुरू होने से पहले दो वार्म अप मैचेस इस पर्टिकुलर वेन्यू पे खेले गए थे। दोनों के दोनों बार बैटिंग फर्स्ट करने वाला टीम ही जीता था। काफ़ी अच्छा खासा स्कोर बना था बैटिंग फर्स्ट करते हुए, जिसको चेस करना उतना आसान नहीं बन पाया था। यहाँ पे पेसर्स को 6 विकेट मिले थे फर्स्ट इनिंग में, सेकेंड इनिंग में पेसर्स को 5 विकेट मिले थे। स्पिनर को फर्स्ट इनिंग में 2 तो सेकेंड इनिंग में 5 विकेट मिले थे। अच्छा, जो ये अंडर 19 वर्ल्ड कप चल रहा है उसके 3 मैचेस ऑलरेडी इस पर्टिकुलर वेन्यू पे खेला जा चुका है। फर्स्ट मैच था Bangladesh under 19 and England under 19 के बीच में, जहां पे बैटिंग फर्स्ट करने वाला टीम सिर्फ 97 पे ही ऑल आउट हो गए। इंग्लैंड उसको आसानी से चेस कर लिए थे। पेसर्स को फर्स्ट इनिंग में 7 विकेट मिले थे, स्पिनर को फर्स्ट इनिंग में सिर्फ 2 विकेट मिले थे। पेसर्स एंड स्पिनर्स दोनों को सेकेंड इनिंग में एक एक विकेट मिला था। सेकेंड मैच देखेंगे Scotland under 19 ईजिली 95 पे ऑल आउट हो गए थे इस पर्टिकुलर वेन्यू पे बैटिंग फर्स्ट करते हुए। वेस्ट इंडीज़ उसको आसानी से चेस डाउन कर दिए थे। यहाँ पे भी पेसर्स को फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा विकेट मिला था स्पिनर्स के मुकाबले एंड सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स दो विकेट निकाले थे। जो लास्ट मैच इस पर्टिकुलर वेन्यू पे खेला गया था, इंग्लैंड अंडर 19 वहाँ पे बैटिंग फर्स्ट करते हुए 320 रन बोर्ड पे टांग दिए थे, जो कि कनाडा चेज नहीं कर पाए थे। यहाँ पे पेसर्स को फर्स्ट इनिंग में दो विकेट मिले थे, सेकेंड इनिंग में चार विकेट मिले थे। स्पिनर्स फर्स्ट इनिंग में पाँच विकेट तो सेकेंड इनिंग में छः विकेट निकाले थे दोस्त। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ नोटिस कीजिएगा कि मैच नंबर थ्री आते आते इस पर्टिकुलर वेन्यू पे स्पिनर्स काफ़ी अच्छे खासे गेम में आ गए हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, ये मैच नंबर थ्री भी नहीं था, ये मैच नंबर फाइव था, क्योंकि पहले ही दो वार्म अप मैचेस ऑलरेडी इस वेन्यू पे खेला जा चुका था इस टूर्नामेंट के शुरू होने से पहले। तो पिच थोड़ा सा यूज्ड अप है, थोड़ा सा स्पिनर्स गेम में आते हुए आपको दिखेंगे और स्पेशली सेकेंड इनिंग में जो भी स्पिनर्स बॉलिंग डालेंगे उन पर आपको ज़्यादा फोकस करने हैं। एंड यूएई के टीम में कुछ बेहतरीन स्पिनर्स हैं जिनके बारे में हम स्पेशली बात करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में, तो वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा। नाइनटीन के स्क्वाड के बारे में देखिए, G Thomas right hand batter हैं, ओपनिंग करते हैं, रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक रहा है, अब ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं। W Laxton right hand batter middle order में बैटिंग करेंगे, इनको तभी ट्राई कीजिएगा जब इंग्लैंड अंडर 19 का टीम बैटिंग फर्स्ट करते हैं, क्योंकि नंबर पाँच नंबर छः पे आते हैं, बैटिंग सेकेंड मतलब चेजिंग करते हुए शायद उतना तक बैटिंग इंग्लैंड अंडर 19 का ना भी आए। टॉम प्रेस्ट टीम के कैप्टन, लास्ट मैच में हमारे कैप्टन थे और मैन ऑफ द मैच भी रहे थे, बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन देते हैं, ज़रूर से आप ट्राई कर सकते हैं। Right arm off break bowler हैं, इस पिच से थोड़ा सा स्पिन एंड टर्न एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। बात करेंगे टीम के one of the best allrounders J Bethel के बारे में। Left hand batter, left arm orthodox spin bowler, ध्यान रखिएगा ये ओपनिंग करते हैं प्लस 10 ओवर अपने कोटे का कंप्लीट डालते हैं। हैरी क्रॉशो अगर खेलते हैं ना इस मैच में, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग में ही आपको ट्राई करना है। जेम्स रियू जिनका सिलेक्शन फिलहाल 22% का आपको दिख जाएगा, ये टॉम प्रेस्ट के बाद ना सबसे बेस्ट बैटर इस पर्टिकुलर टीम से मुझे जेम्स रियू ही लगते हैं। फिर टॉप ऑर्डर में जी थॉमस, ठीक है, ये तीन इनके बेस्ट बैटर हैं मेरे हिसाब से। फिर आते हैं जे बीथल। बाकी जेम्स रियू अगर खेलते हैं इस मैच में, अगर इनको नहीं बिठाया जाता बेंच में, तो ज़रूर से आप ट्राई कीजिएगा, स्पेशली बैटिंग फर्स्ट करते हुए, क्योंकि 59, 63, 28, 40, 40, 50 कितने कंसिस्टेंट स्कोरर हैं आप देख ही सकते हैं। Daniel Ibrahim right hand batter, right arm medium, part time bowling करते हैं एंड मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं। आर अहमद जिनके बारे में वीडियो के शुरुआत में ही मैंने आपको दिखाया था, left arm medium fast bowler हैं, रिसेंट फॉर्म देखेंगे 23 रन 2 विकेट, 10 रन 2 विकेट, 3 रन 2 विकेट, 17 रन और 1 विकेट। ज़रूर से आपको ट्राई करना है अगर इस मैच में इनको खिलाया जाता है तो।
जे बॉयडन और एक लेफ्ट आर्म मीडियम फास्ट, इनको रेस्ट दिया जा सकता है, कंटिन्यूसली मैचेस खेल रहे हैं, रीसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा रहा है। In Barnwell right arm medium और एक बेहतरीन बॉलर जिनको अब तक मौका नहीं मिला है, इस मैच में इनको मौका मिल सकता है। रीसेंट फॉर्म देखिए, 25 रन, 3 wicket, 2 wicket, 2 wicket, 1 wicket, practice match में भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस देते हुए आ रहे हैं। बी क्लिफ 21 रन और 3 wicket, 1 wicket, 0 wicket, 0 wicket, ऐसा कुछ इनका रिसेंट फॉर्म रहा है। जी बेल नंबर 6 से 7 तक बैटिंग करते हैं, उतने इंपॉर्टेंट तो है नहीं, स्पेशली अगर इंग्लैंड बैटिंग सेकेंड करते हैं तो, बट अगर इंग्लैंड बैटिंग फर्स्ट करते हैं नीचे आके हिटिंग कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। Fateh Singh right arm off break bowler, कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं आया है विकेट के हिसाब से, बट हाँ अपने कोटे का 6 से 7 ओवर डालते हैं, ज़रूर से आप ट्राई कर सकते हैं। जे कोल्स, इनको अगर इस मैच में मौका मिला तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। Left arm orthodox spin bowler हैं, अपने 6 ओडीआई मैचेस में 8 विकेट निकाल चुके हैं। हालांकि रीसेंट मैचेस में कुछ खास विकेट नहीं निकाले हैं, बट काफ़ी क्वालिटी स्पिनर है। बात करेंगे एलेक्स हॉर्टन के बारे में, जो कि इनके ओरिजिनल विकेट कीपर बैटर हैं। रीसेंट फॉर्म देखेंगे 53, 6, 21, 10, 3 और यहाँ पे 18 रन। जे सेल्स जो कि बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी कर रहे हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, ज़रूर से आप ट्राई कीजिएगा। लास्ट दो मैचेस में ही काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस किए हैं। एस्पिनवाल अपने कोटे का फुल ओवर्स नहीं कर रहे हैं, अगर करते हैं ना तो तीन विकेट दो विकेट आराम से निकाल सकते हैं, बट इनसे चार से पाँच ओवर ही करवाया जा रहा है। तो बॉलिंग सेक्शन में जब मैं टीम बनाने जाऊँगा तब मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा जिसको आपको कमेंट सेक्शन में जवाब देना है, तो थोड़ा सा वीडियो में बने रहिए। जे बाकिर जो इस मैच में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं, left arm orthodox spin bowler, सात इनिंग में सात विकेट निकाल चुके हैं। S Baqir right arm fast medium, यहाँ पे आठ इनिंग में दस विकेट निकाल चुके हैं। दोनों को ही इस मैच में मौका मिलने के चांसेस हैं। दोस्तों playing 11 with batting order के बारे में बात करेंगे। G Thomas right hand batter, right arm medium fast, opening करेंगे जी बीथल के साथ जो कि left arm orthodox spin bowler and left hand batter हैं। Right hand left hand combination दोनों का ओपनिंग कॉम्बिनेशन है, ठीक है। टॉम प्रेस्ट टीम के captain, right hand batter, right arm off break. फिर जेम्स रियू आ जाते हैं जो कि इनकी तरफ से विकेट कीपिंग नहीं करेंगे, विकेट कीपिंग करेंगे एलेक्स हॉर्टन, ठीक है। डब्ल्यू लक्सटन आएंगे नंबर पाँच पे, जी बेल आएंगे नंबर छः पे, फिर एलेक्स हॉर्टन, जे बॉयडन आएंगे जो कि काफ़ी बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं, टी एस्पिनवाल आएंगे, F Singh and G Seales. दोस्तों यहाँ पे J Boyden and G Seales को ना रेस्ट दिया जा सकता है या फिर एस्पिनवाल को रेस्ट दिया जा सकता है, ध्यान रखिएगा। एफ सिंह भी रेस्ट दिए जा सकते हैं। बेंच में इनके काफ़ी बेहतरीन स्पिनर्स हैं जो कि एफ सिंह के जगह इस मैच में खेल सकते हैं। अब दोस्तों प्रैक्टिस मैच में इंग्लैंड अंडर 19 कैसा परफॉर्म किया था वो थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए फर्स्ट प्रैक्टिस मैच तो इनका यूएई अंडर 19 के अगेंस्ट ही था जो कि बारिश के कारण अबंडन हो गया था, नहीं तो एक हेड टू हेड मैच का रिकॉर्ड हमको ऑलरेडी मिल जाता। बाकी पीएनजी अंडर 19 के सामने काफ़ी बढ़िया तरीके से इंग्लैंड अंडर 19 ने जीत हासिल किया था। जी थॉमस 90 किए थे बैटिंग फर्स्ट करते हुए, दो ओवर बॉलिंग भी किए थे। बीथेल 78 किए थे बैटिंग फर्स्ट करते हुए, टॉम प्रेस 91 किए थे।
बॉलिंग से जे कोल्स चार ओवर बॉलिंग करते हुए दो विकेट निकाले थे, J Seales 46 not out भी किए थे, प्लस पाँच ओवर बॉलिंग करते हुए तीन विकेट निकाले थे। Aspinwall ten not out plus एक विकेट, यहाँ पे बार्नवेल का एक विकेट रहा था। फतेह सिंह पाँच ओवर बॉलिंग करते हुए दो विकेट निकाले थे। अच्छा, ये जो अंडर 19 वर्ल्ड कप टूर्नामेंट अभी चल रहा है, यहाँ पे दो मैचेस इंग्लैंड अंडर 19 ऑलरेडी खेल चुके हैं, दोनों के दोनों ही जीते हैं। फर्स्ट मैच था बांग्लादेश अंडर 19 टीम के सामने, काफ़ी बेहतरीन जीत हासिल किए थे। जी थॉमस 15 किए थे, बीथल 44 किए थे और सिर्फ एक ही ओवर बॉलिंग किए थे। टॉम प्रेस्ट चार रन और एक विकेट, यहाँ पे James Rew 26 not out, W Luxton 6 not out. Bowling से इनके हीरो रहे थे जे बॉयडन, जो कि सिर्फ 16 रन देके 9 ओवर में चार मेडन्स के साथ चार विकेट निकाले थे। फतेह सिंह एक विकेट छः ओवर बॉलिंग करते हुए, एस्पिनवाल आठ ओवर बॉलिंग करते हुए दो विकेट निकाले थे एक मेडन के साथ। जे सील्स नौ ओवर बॉलिंग किए थे, एक विकेट और दो मेडन। दोस्तों इनका लास्ट मैच था कनाडा अंडर 19 टीम के सामने, जहां पे इन्होंने बैटिंग फर्स्ट करते हुए काफ़ी लंबा चौड़ा स्कोर बोर्ड पे टांग दिए थे, जो कि कनाडा अंडर 19 चेज नहीं कर पाए थे। जी थॉमस 52 किए थे, बीथेल ओपनिंग करते हुए सात रन और 10 ओवर बॉलिंग करते हुए तीन विकेट निकाले थे। टॉम प्रेस्ट हमारे कैप्टन थे उस मैच में, 93 किए थे और तीन विकेट निकाले थे। जेम्स ड्यू 29 किए थे, नंबर चार पे आके काफ़ी अच्छा खेल रहे हैं। लक्सटन बैटिंग फर्स्ट करते हुए 41 किए थे। जी बेल बैटिंग फर्स्ट करते हुए 57 किए थे, ठीक है। नीचे से देखेंगे बॉलिंग सेक्शन में तो जे सील्स यहाँ पे सात ओवर डाले थे, विकेट नहीं ले पाए थे बट बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन दिए थे। हो सकता है इस मैच में ये एक से दो विकेट लेके जाए, ध्यान दीजिएगा, बिल्कुल अवॉइड नहीं कीजिएगा, जनता इनको छोड़ के जा रहे हैं। जेम्स बॉयडन चार विकेट इस मैच में भी निकाले थे, काफ़ी कंसिस्टेंट विकेट टेकर हैं। टॉम एस्पिनवाल सिर्फ चार ओवर डाले थे, हालांकि विकेट नहीं ले पाए थे। फतेह सिंह भी सात ओवर डाल के विकेट नहीं ले पाए थे। दोस्तों इस Video में दिया गया स्टैट्स एंड एनालिसिस अगर आपको अब तक अच्छा लग रहा है ना, तो चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। हमारे साथ Telegram एंड इंस्टाग्राम पे इस मैच का फाइनल अपडेट के लिए ज़रूर से जुड़ जाइएगा। बाकी बात करेंगे यूएई अंडर 19 टीम के बारे में। आर्यन शर्मा जो कि ओपनिंग करते हैं, 11-05, रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं रहे हैं, कैरियर एवरेज इनका 18 का है, थोड़ा सा आप अवॉइड कर सकते हैं या फिर सेफ जाना है तो ज़रूर से ले सकते हैं क्योंकि ओपनिंग करते हैं, ठीक है। काई स्मिथ यहाँ पे रिसेंट फॉर्म देखेंगे 12, 38, 9, 45, 44, 11, 13, 16, 18। इस मैच में भी आप इनसे 15 से 25 रन तक एक्सपेक्ट कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। ऐसा मत कर दीजिएगा कि इनको कैप्टन बना के ही आप चल दिए, ठीक है। एज अ नॉर्मल प्लेयर आप ट्राई कर सकते हैं। ध्रुव प्रसार, अब देखिए पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं और नंबर तीन पे बैटिंग करते हैं ज़्यादातर, यहाँ पे right arm off break bowling करते हैं, ठीक है। रिसेंट फॉर्म सात रन और एक विकेट, दो रन और एक विकेट, नौ रन, यहाँ पे कोई विकेट नहीं। आलिशान सराफू टीम के कैप्टन है, right hand batter, right arm medium, सबसे बेहतरीन बैटर हैं मैं कहना चाहूँगा, प्लस बॉलिंग से भी काफ़ी अच्छे विकेट निकालते हैं। तेरह run, दो wicket, thirty three run, ninety seven not out, twenty eight not out, तीन रन और दो wicket, thirty five run, thirty five run और दो विकेट। काफ़ी बेहतरीन सीवीसी ऑप्शन है, डिफरेंशियल स्मॉल लीग में भी और ग्रैंड लीग में भी ज़रूर से आप ट्राई कर सकते हैं। पुण्या मेहरा जब चलते हैं ना तब लंबा चलते हैं, जैसे कि 72, 70, और जब नहीं चलते हैं तो 9, 13 करके भी आउट हो सकते हैं। बहुत ही रेयरली बॉलिंग करते हैं, इनसे आप बॉलिंग का उम्मीद मत रखिएगा, बट अगर बैटिंग से चल गए तो काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। दोस्तों अब जो मैं तीन प्लेयर्स के बारे में बात करूंगा इनको आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, ठीक है। यहाँ पे कोशिश कीजिएगा इन तीनों में से एटलीस्ट दो प्लेयर को तो आप लेके ही चलो। Nilesh Keswani right hand batter, right arm medium fast, 38 runs, दो विकेट, 25 रन्स, दो विकेट, 15 रन, तीन विकेट, एक विकेट, एक विकेट, यहाँ पे एक विकेट, एक विकेट। काफ़ी कंसिस्टेंट विकेट टेकर है, प्लस बैटिंग से भी पॉइंट्स दे सकते हैं अगर इनका बैटिंग आ गया तो, जिसका चांसेस इस मैच में काफ़ी हाई हैं, तो ज़रूर से नीलेश केशवानी को आप ट्राई कीजिएगा। Ali Nazir right hand bat sorry left hand batter, right arm medium, देखिए 73 रन्स, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, 19 रन और दो विकेट, दो विकेट, तीन विकेट। काफ़ी कंसिस्टेंट विकेट टेकर है, प्लस बैटिंग से भी ये भी पॉइंट्स दे सकते हैं, ज़रूर से आप ट्राई कीजिएगा। बात करेंगे अफजल खान के बारे में, राइट हैंड बैटर और right arm off off break bowler. देखिए 14 run, एक विकेट, 38 रन्स, तीन विकेट, चार रन, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट। काफ़ी कंसिस्टेंट विकेट टेकर ये भी हैं, ज़रूरत पड़ने पे बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। ज़रूर से आप अफजल खान को ट्राई कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में आपको मिलेंगे, अंडर 10% इनका सिलेक्शन आपको दिखेगा। ग्रैंड लीग के लिए one of the important pick होने वाले हैं, ठीक है। आदित्य शेट्टी इस पिच पे काफ़ी अच्छा कर सकते हैं क्योंकि लेग ब्रेक बॉलर है, और आपको पता ही है कि इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया जो टीम है ना, साउथ अफ्रीका, ये सारे leg break bowlers and quality spinners को उतने अच्छे से खेल नहीं पाते हैं, तो आदित्य शेट्टी को ट्राई करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक इनका रहा है, ठीक है। दोस्तों बात करेंगे जश ज्ञानानी के बारे में, जिनका रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा रहा है, left arm orthodox spin bowler हैं, काफ़ी अच्छा दिक्कत इंग्लैंड के बैटर्स को दे सकते हैं। रिसेंट फॉर्म दो विकेट, तेरह रन और एक विकेट, थोड़ा बहुत बैटिंग भी कर सकते हैं। Vinay Raghavan right arm medium fast, उतने कुछ खास बॉलर मुझे नहीं लगे हैं, उतने ज़्यादा ओवर्स भी नहीं करते हैं, आप अवॉइड कर सकते हैं। Shival Bawa right arm off break bowler, यहाँ पे 119 रन और एक विकेट जो कि प्रैक्टिस मैच में किए थे, यहाँ पे पाँच रन और कोई विकेट नहीं, पार्ट टाइम बॉलिंग डालते हैं। रोनाक पलोनी जो कि राइट हैंड बैटर हैं, बॉलिंग उतना नहीं डालते हैं, one four fifteen sixteen twenty three ऐसा कुछ इनका रिसेंट फॉर्म रहा है। सूर्या सतीश 22 0 21 7 1, अगर ट्राई करना है और अगर खेलते हैं तो ग्रैंड लीग में ही कीजिएगा, सिर्फ एक से दो टीम में।
दोस्तों बात करेंगे playing 11 with batting order के बारे में, तो आयान शर्मा ओपनिंग करेंगे जो कि इनके विकेट कीपिंग ड्यूटीज़ भी संभालते हैं काई स्मिथ के साथ। ध्रुव प्रशर आएंगे नंबर तीन पे, आलिशान सराफू टीम के कैप्टन आएंगे नंबर चार पे, पुनिया मेहरा आएंगे नंबर पाँच पे नीलेश केशवानी के साथ, फिर अली नसीर एंड अफजल खान, ये तीनों इनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नीलेश केशवानी, अली नसीर एंड अफजल खान। उसके बाद आदित्य शेट्टी टीम के leg break bowler, Jash Giyanani left arm orthodox and Vinay Raghavan right arm medium. अब दोस्तों पावर प्ले में डालते हैं Raghavan, Naseer and Keshwani. Death overs में कौन कौन डालते हैं? अफजल खान, आदित्य शेट्टी टीम के कैप्टन शरफू आ जाते हैं एंड गियानानी डालते हैं। दोस्तों इनके तरफ से अगर चार से पाँच मेन इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे ना, तो यहाँ पे अफजल खान, अली नसीर और नीलेश केशवानी, ये तीन तो हो गए। टीम के कैप्टन आलिशान सरफू ज़रूर से, और यहाँ पे आदित्य शेट्टी एंड गियानी में से कोई एक, ये पांच प्लेयर को आपको ज़रूर से लेके चलना है, ठीक है। अब यूएई अंडर 19 कौन से कौन से प्रैक्टिस मैचेस खेले हैं एंड वहाँ पे कैसा क्या परफॉर्मेंस रहा है, चलिए देख लेते हैं। फर्स्ट प्रैक्टिस मैच था पीएनजी अंडर 19 टीम के सामने, जहाँ पे बढ़िया तरीके से इन्होंने जीत हासिल किया था। 304 रन किए थे दोस्त, मतलब बैटिंग में भी इनका काफ़ी दमखम है। काई स्मिथ 22 किए थे, एस बावा 119 किए थे। मौका मिलता है तो ट्राई करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। प्रशर 68 किए थे, बैटिंग अच्छा खासा किए थे। पी मेहरा 37 किए थे, आर पलोनी 23 किए थे, अली नसीर छः रन और पाँच ओवर बॉलिंग करते हुए तीन मेडन के साथ एक विकेट निकाले थे। नीलेश केशवानी तीन विकेट निकाले थे, एक मेडन भी था, पाँच ओवर डाले थे। बॉलिंग से और देखेंगे तो अफजल खान छः ओवर बॉलिंग डाले थे, दो विकेट निकाले थे। आदित्य शेट्टी दो ओवर बॉलिंग किए थे, दो विकेट। गियानानी पाँच ओवर बॉलिंग किए थे, एक विकेट, ठीक है। नेक्स्ट जो इनका प्रैक्टिस मैच रहा था ऑब्वियसली इंग्लैंड अंडर नाइनटीन के सामने, वो अबंडन हो गया था। दोस्तों ये जो वर्ल्ड कप अभी चल रहा है, यहाँ पे इन्होंने ऑलरेडी एक मैच खेले हैं और जीत के आ रहे हैं कनाडा अंडर 19 टीम के सामने। काफ़ी बढ़िया बैटिंग का मुजाहरा करते हुए 284 किए थे और टारगेट को डिफेंड भी किए थे। आयान शर्मा यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन में 11 किए थे, काई स्मिथ 12 किए थे, ध्रुव प्रशर सात ओवर बॉलिंग किए थे प्लस पाँच सॉरी सात रन किए थे प्लस पाँच ओवर बॉलिंग करते हुए एक विकेट भी निकाले थे। अलीशान शरफू टीम के कैप्टन 37 किए थे प्लस दो विकेट भी निकाले थे, 2.4 ओवर्स डेथ ओवर्स में डाले थे, ठीक है। यहाँ पे पुनिया मेहरा 71 करते हुए आ रहे हैं दोस्त, ज़रूर से आपको ट्राई करना है ग्रैंड लीग में, ठीक है। नीलेश केशवानी 39 रन और दो wicket, Ali Naseer 73 run plus पाँच over bowling, Afzal Khan चौदह रन प्लस दस ओवर बॉलिंग, दो मेडन, 29 रन और एक विकेट, ठीक है। आदित्य शेट्टी दस ओवर कंप्लीट डाले थे, लेग ब्रेक बॉलर दो विकेट निकाले थे। Jash Giyanani left arm orthodox तीन ओवर डाले थे, दो विकेट निकाल गए थे, डेथ में डाले थे ये भी, ठीक है। विनय राघवन सिर्फ तीन ओवर डाले थे, काफ़ी एक्सपेंसिव गए थे, ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिएगा ज़रूर से विनय राघवन को।
दोस्तों आपको क्या लगता है कौन से दो प्लेयर्स इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बेस्ट ऑप्शन होने वाले हैं? अपना सजेशन कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा ताकि मुझे भी थोड़ा सा मदद हो जाए कि आप क्या सोच रहे हैं। अपना वैल्यूएबल एडिशन ज़रूर से कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, मेरे साथ साथ मेरे बाकी भाइयों को भी थोड़ा सा मदद हो जाएगा। वीडियो अब तक अच्छा लग रहा है तो चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, Telegram पर ज़रूर से जुड़ जाइएगा। बाकी विकेट कीपिंग सेक्शन में काई स्मिथ जो कि ओपनिंग करेंगे आप ट्राई कर सकते हैं, डिसेंट बैटर हैं। एलेक्स हॉर्टन काफ़ी नीचे बैटिंग करेंगे बट इंग्लैंड अंडर 19 टीम की तरफ से विकेट कीपिंग यही करने वाले हैं दोस्त। बाकी ए शर्मा जो कि विकेट कीपिंग तो करेंगे एंड ओपनिंग भी करेंगे बट रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं है। बात करेंगे जे ड्यू के बारे में जो कि मेरे फेवरेट है। फर्स्ट मैच में भी हमने ट्राई किया था जहां पे इन्होंने काफ़ी अच्छा पारी खेला था। विकेट कीपिंग नहीं करेंगे बट बैटिंग से मुझे इन पर काफ़ी भरोसा है, तो ज़रूर से मैं फ़िलहाल के लिए जे ड्यू को ट्राई करना चाहूँगा, ठीक है। बैटिंग सेक्शन में नंबर वन पिक अली सरफू जो कि बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन देंगे। टीम के कैप्टन हैं अली नज़ीर जो कि one of the important allrounders है, ज़रूर से हमें ट्राई करना है। जी थॉमस ओपनिंग करेंगे। यूएई अंडर 19 का बॉलिंग अगर शुरुआत में थोड़ा सा भी वीक हुआ तो जी थॉमस काफ़ी लंबा खेल सकते हैं इंग्लैंड अंडर 19 टीम की तरफ से, ठीक है। यहाँ पे जी बेल को तभी ट्राई कीजिएगा जब England under 19 team batting first करते हैं। पी मेहरा लास्ट मैच में 71 करते हुए आ रहे हैं, ज़रूर से आप ट्राई कर सकते हैं, सिर्फ 15% का सिलेक्शन है, ठीक है। डब्ल्यू लक्सटन अगेन अगर इंग्लैंड बैटिंग फर्स्ट करते हैं तो ही ट्राई कीजिएगा, लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा पारी खेल के ये भी आ रहे हैं। एस बाबा प्रैक्टिस मैच में 119 किए थे, आप अगर इस मैच में इनको मौका मिलता है तो ज़रूर से ट्राई किया जा सकता है। बात करेंगे नीलेश केशवानी के बारे में, बेहतरीन ऑलराउंडर, स्मॉल लीग में हमें बिल्कुल भी अवॉइड नहीं करना है, ठीक है। आर अहमद अगर मौका मिलता है तो मेरे टीम के one of the important picks होंगे, मैं अभी से आपको बता रहा हूँ, ठीक है। वो तो टॉस के बाद पता चल ही जाएगा कि ये खेल रहे हैं कि नहीं खेल रहे हैं। ए खान थर्टी परसेंट का selection, one of the important allrounders, ज़रूर से आपको ट्राई करने हैं, अपने कोटे का लगभग फुल ओवर्स डालते हैं। जे बीथल ओपनिंग प्लस 10 ओवर बॉलिंग हमारे टीम के सीवीसी होने वाले हैं। जे सेल्स 20% का सिलेक्शन है बट फ़र्क नहीं पड़ता, मिडिल ऑर्डर में हिटिंग करते हैं प्लस अपने कोटे का लगभग फुल ओवर्स डालते हैं। फर्स्ट मैच में दो विकेट निकाले थे, ज़रूर से हमें ये बात नहीं भूलना है। डी प्रेशर बैटिंग के साथ साथ पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, आप ट्राई कर सकते हैं। जे कोल्स को अगर मौका मिलता है तो एज ए डिफरेंशियल पिक आपको ज़रूर से ट्राई करना है। Left arm orthodox spin bowler है, सामने वाले टीम को दिक्कत दे सकते हैं। फिलहाल के लिए हम टॉम प्रेस्ट को बिल्कुल भी अवॉइड नहीं करेंगे। याद है कि जब टूर्नामेंट शुरू हुआ था इनका सिलेक्शन सिर्फ 15% का था, तब से हम इनको कैप्टन बना के चल रहे हैं। फिलहाल इनका सिलेक्शन 85% तक पहुंच गए हैं और ये सिलेक्शन बढ़ेगा कमेगा नहीं क्योंकि बेहतरीन प्लेयर है ये, ठीक है।
दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन के बाद चलते हैं बॉलिंग सेक्शन में, जहां पे जे बॉयडन हमारे मस्ट पिक में आ जाते हैं फिलहाल के लिए। अगर इनको रेस्ट दिया जाता है तो इनके जगह हम किन्हीं क्वालिटी स्पिनर या फिर पेसर को ट्राई करेंगे, वो तो टॉस के बाद फाइनल टीम आपको Telegram पे मिल ही जाएगा। टी एस्पिनवॉल को आप ट्राई कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं एस्पिनवॉल को नहीं लूँगा क्योंकि मुझे लगता है यूएई अंडर नाइनटीन काफ़ी अच्छा फाइट दे सकते हैं और एस्पिनवॉल अपने कोटे का फुल ओवर्स नहीं डाल रहे हैं, इसीलिए मैं फ़िलहाल के लिए ए शेट्टी के साथ जाऊँगा जो कि लेग ब्रेक बॉलिंग करते हैं और इंग्लैंड के बैटर्स को थोड़ा बहुत दिक्कत दे सकते हैं। एंड उनके साथ साथ जे ज्ञानानी के साथ जाऊंगा जो कि left arm orthodox spin bowler हैं एंड काफ़ी अच्छा दिक्कत मेरे हिसाब से इंग्लैंड के बैटर्स को ये भी पहुंचा सकते हैं। इसलिए दो quality spinners UAE under nineteen team की तरफ से मेरे टीम में होने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों आपको पता ही होगा UAE under 19, Bangladesh under 19, Sri Lanka, Pakistan, India, ये जो सब कॉन्टिनेंट की टीम्स है ना, इनका यूएसपी या फिर स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है कि ये स्पिनर्स काफ़ी अच्छे प्रोड्यूस करते हैं अपने देश में एंड स्पिनर्स को काफ़ी अच्छे खेलते भी हैं। बट ओपोनेंट के जो टीम्स हैं ना, जैसे कि England, Australia, South Africa, New Zealand, ये उतने क्वालिटी स्पिनर्स ना ही अपने टीम में प्रोड्यूस करते हैं एंड ना ही उतने अच्छे से खेल सकते हैं। तो इसीलिए अगर यूएई थोड़ा सा भी मैच बना सकते हैं इस मैच में तो ज़रूर से इनके स्पिनर्स को काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करना होगा, जैसे कि ज्ञानानी, आदित्य शेट्टी, यहाँ पे और भी बेहतरीन स्पिनर्स हैं जो काफ़ी अच्छा रोल इस मैच में प्ले कर सकते हैं। तो स्पिनर्स को हमें बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है इस पर्टिकुलर मैच में, और वैसे भी पिच बहुत बार यूज़ हो चुका है तो स्पिनर्स धीरे-धीरे गेम में आते जाएंगे, ठीक है। दोस्तों ये मेरा फाइनल टीम कॉम्बिनेशन नहीं है, फाइनल कॉम्बिनेशन आपको Telegram पे ही मिलने वाले हैं टॉस के बाद। दोस्तों कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन आपके हिसाब से लॉजिकली कौन होने वाले हैं, एंड लॉजिक भी ज़रूर से लिखिएगा कि अगर इस मैच में हम जे बीथल को कैप्टन बनाते हैं तो क्यों बनाना चाहिए, टॉम प्रेस्ट को अगर वाइस कैप्टन बनाते हैं तो क्यों बनाना चाहिए। मेरे हिसाब से ये दोनों कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए इसीलिए बेस्ट ऑप्शन है क्योंकि ये दोनों ही टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, प्लस अपने कोटे का लगभग फुल ओवर्स डालते हैं। इसलिए फिलहाल के लिए टॉम प्रेस्ट मेरे कैप्टन होने वाले हैं, वाइस कैप्टन मेरे बीथल होने वाले हैं। केशवानी काफ़ी अच्छे सीवीसी ऑप्शन हो सकते हैं, स्पेशली बॉलिंग फर्स्ट। यहाँ पे ग्रैंड लीग में आदित्य शेट्टी को ट्राई करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। बॉयडन लास्ट के दोनों मैचेस में चार-चार विकेट निकाले हैं, तो काफ़ी अच्छे सीवीसी ऑप्शन ये भी होने वाले हैं। टीम के कैप्टन आदित्य शरफू काफ़ी बेहतरीन ऑलराउंडर हैं, ज़रूर से आप ट्राई कीजिएगा इस कैप्टन वाइस कैप्टन, ठीक है। दोस्तों इस Video में आज के लिए इतना ही, मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट Video में, तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा।